हेलो इंजीनियर, सो गाइज आज के वाईटी सेशन में यूट्यूब पे मैंने आपको होमवर्क क्वेश्चन दिया था। ये इसमें देखो क्या लिखा हुआ है, P is the net upward pressure on a square footing of side B। एक स्क्वायर फुटिंग है जिसका साइड बी है, जिस पे अपवर्ड प्रेशर लग रहा है पी, ठीक, ये आपको डेटा गिवन है। अब इसमें क्या करना है आपको, इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि the maximum bending moment is given by, maximum bending moment कहाँ पे आएगा आपको, जहाँ पे कॉलम, यहाँ पे कॉलम की पोजीशन जो भी होगी उस कॉलम की पोजीशन के इसके फेस पे आएगा आपको। तो यहाँ पे आपको कैलकुलेट करना है। यहाँ पे कैलकुलेट करने का सीधा सीधा आपको तरीका बताता हूँ, बहुत आसान। आपको पता है कि ये जो कॉलम है जिसका साइड ए है लिखा हुआ है क्वेश्चन में, और इसका साइड बी है, तो बी में से ए को घटा दे और उसका आधा कर दे, बी में से ए को घटा के उसका आधा कर दे तो इधर वाली डायमेंशन आ जाएगी, ये वाली dimension B minus A by two, ठीक। तो ये डायमेंशन हो गई B minus A by two, और इसकी विड्थ तो टोटल बी है, तो इसका पूरा एरिया कितना हो जाएगा, B minus A by two into B, और उसमें स्ट्रेस का मल्टीप्लाई, तो सीधा सीधा आंसर आ जाएगा P into B into B minus A by two, ठीक, करेक्ट। और ये तो आपको टोटल लगने वाला प्रेशर पता चल गया, और वो कितनी दूरी पे लगेगा, तो b minus A by two का आधे पे लगेगा, यानी कि नेट इसका जो आएगा वो सेंटर पे आएगा, तो b minus A by two का आधा यानी कि b minus A by four, इसका मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या हो जाएगा, p into B, B minus A का square divided by eight. This is your final answer, option C is correct. I hope आप लोगों ने सॉल्व कर लिया होगा। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इसी तरीके से आप लोग पढ़ते रहिए, स्वस्थ रहिए।